अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमने प्रोग्राम में मदऊ किया है PTI से, हमारे पास उनके मेम्बरान मौजूद हैं और आज हम जो है तो पार्टी मैनिफेस्टो के बारे में और आने वाले इलेक्शंस के बारे में बात करेंगे ताकि हम भी देखते हैं कि यह कैसे कायल करते हैं जनरल पब्लिक को कि वो इनको वोट कर सकें। मैं हूं आपकी होस्ट आमना सईद और मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है बैरिस्टर यूनुस ज़हीर जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं पेशावर PTI से, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है नौरोज़ ख़ान जो कि एडवोकेट हैं और सेक्रेटरी लीगल हैं PTI के। अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले तो मैं अपने इंटरव्यू का आगाज़ एक क्वेश्चन से करना चाहूँगी कि आप बैरिस्टर साहब ये बताएं कि पार्टी मैनिफेस्टो जो है जनरल पब्लिक के साथ आप शेयर करें ताकि उनको भी पता चल सके कि मैनिफेस्टो क्या है आपका बेसिकली PTI का।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आमना आपका हमें इनवाइट करना यहाँ पर। मैनिफेस्टो तो जितनी भी पार्टीज़ हैं तकरीबन एक जैसा है। असल चीज़ ये होती है कि आप इम्प्लीमेंट कैसे करते हो अपने मैनिफेस्टो को। आने वाले इलेक्शन में हमारा ये स्टांस है और हमारी पोजीशन है कि हम समझते हैं कि हम रिलीफ दें आवाम को। ये जो पैंसठ सालों में जितनी पॉलिटिकल पार्टीज़ आई हैं, इन्होंने इनके बहुत बड़े बड़े वादे, इनका मैनिफेस्टो बहुत क्लियर, उन सब में एक ही बात है कि हम जो है ना गरीबों के लिए काम करेंगे, हम नौकरियां देंगे, हम बेरोज़गारी ख़त्म करेंगे, हम जो है ना वो अमन लेके आएंगे। लेकिन आप आठ दस सालों से देख रहे हैं कि कुछ नहीं हो रहा। तो हमारा मैनिफेस्टो तो साफ़ है, हमारा तो विजन हमारा क्लियर भी साफ़ है, हम क्लियर भी है हम कि यार इंशाअल्लाह हमारी जब भी हुकूमत आएगी तो हम इंसाफ लेके आएंगे इस मुल्क में।
आप जी मैं आपको कट करूंगी कि मेरिट और इंसाफ की आप बात करें तो ना ये भी है कि जी नब्बे दिन करप्शन ख़त्म, नब्बे दिन करप्शन ख़त्म, तो उसके बारे में नौरोज़ खान साहब आपसे मैं पूछना चाहूँगी कि करप्शन नब्बे दिन में ख़त्म करना क्या टारगेट अचीव हो जाएगा?
हाँ, इसकी शुरुआत हम जब पॉजिटिवली करेंगे तो यकीनन ये पॉसिबल है, क्योंकि हमारे अवाम जो हैं वो इसके लिए तैयार हैं। जहाँ तक लीडरशिप की बात है तो वो शुरू से अभी तक करप्ट लीडरशिप आ रही है और जिस पे हमको काफ़ी अफसोस है कि सिक्सटी इयर्स बैक से लेके अभी तक इन सियासतदानों ने मुल्क के लिए कुछ नहीं किया जो हम करके दिखाएं।
अच्छा, यहाँ पे मैं आपसे ये क्वेश्चन आपको थ्रो करूंगी कि क्रिटिसिज्म तो देखें हर जगह क्रिटिसिज्म जा रहा है, हर जगह जो है क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है, पार्टी टू पार्टी जो है तो सब कुछ हो रहा है, तो कंस्ट्रक्टिव काम क्या है पीछे, क्योंकि क्रिटिसिज्म तो हर कोई कर लेगा।
जैसा कि आपको पता है कि ग्रास रूट लेवल से हमने पार्टी के अंदर एक डिसिप्लिन कायम किया है और यही डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल हमने अडॉप्ट किया है कि पार्टी के अंदर जमहूरी रिवायत को बरकरार रखते हुए हमने उसमें इलेक्शन किया और जिसमें उनकी तरफ से, तरफ से रिप्रेजेंटेटिव्स आ गए।
तो इंशाअल्लाह यही तरीक़ेकार अगर हमारा रहा तो इंशाअल्लाह हम प्रूव करके देंगे।
सही। नौरोज़ साहब, आपसे मैं ये कहना चाहूँगी कि चारसद्दा में जो अभी हमने आपके इंट्रा पार्टी इलेक्शंस जो हैं तो वो हमने देखे और विटनेस किए, तो उसमें थोड़ा सा रिगिंग का और क्लैशेस का हमें बहुत ज़्यादा एक स्पार्क वहाँ से ओरिजिनेट हुआ। तो आप बात करते हैं जी सुनामी आ रहा है और बिग रेवोल्यूशन की आप बात करते हैं, तो अगर वहाँ पे हम इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को देखें और उसमें एक स्पार्क जो ओरिजिनेट हुआ है कि अपने बंदों में ही जो है तो कॉन्फ्लिक्ट है, तो हुकूमत क्या चलाएंगे, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है?
इसके बारे में तो ये है कि जहाँ तक इस इलेक्शन का ताल्लुक था, इंट्रा पार्टी इलेक्शन का, तो ये कंपटीशन था और इसमें कोई ऐसी रैगिंग नहीं हुई जिसको सब तस्लीम करते हैं उसके रिज़ल्ट को। और यही वजह है कि अब रीजन के इलेक्शन होने वाले हैं और उसी इलेक्शन को सब ने कबूल किया है।
सही है। ज़हीर साहब, आपसे मैं ये पूछना चाहूँगी कि PTI जो है यूथ भी साथ जा रही है और लोग भी साथ मिले हुए हैं, तो आप ये मुझे बताएं कि वन मैन शो नहीं लगता आपको?
नहीं जी, ये बिल्कुल वन मैन शो नहीं है। आपको पता है कि हमारे एक एक लाख इकहत्तर हज़ार वोट रजिस्टर यहाँ पे हुए हैं जो एक नज़रिए के पीछे जा रहे हैं। एक और अभी हमने सीसी की परसों मीटिंग हुई है, उसमें ये डिसाइड हुआ कि जो चेयरमैन होगा और इसका इलेक्शन भी होगा और चेयरमैन का भी इलेक्शन होगा और वो सिर्फ दो टर्म्स के लिए होगा। तो मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल एक एक सोच है, एक चेंज की आवाज़ ही है और ज़रूर है, क्योंकि हम चाहते भी चेंज है। पाकिस्तान में सारे लोग यही आवाज़ उठा रहे हैं, लेकिन वन मैन शो तो नहीं है, क्योंकि इमरान खान खुद ही कह रहे हैं कि इलेक्शन होगा पार्टी में, वो भी इलेक्शन के लिए खड़े होंगे, उनके खिलाफ भी लोग खड़े होंगे, जो उनको मुंतखब करना चाहे तो वो कर सकते हैं। और
जी, यहाँ आपने यूनिटी की बात की, ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस अभी हम जब देखते हैं 24 पार्टीज़ जो हैं वो उन्होंने हिस्सा लिया उसमें। ये है कि तालिबान के साथ आप कहते हैं मुज़ाकरात है, वज़ीरिस्तान में भी आपने जो है तो प्रोटेस्ट और सारी मुहिम चलाई है, सब इकट्ठी होती हैं ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस में जो पार्टीज़ हैं, मुत्तफ़िक होती हैं कि यूनिटी के साथ चलना है। आप उधर जो है तो नज़र नहीं आ रहे, उधर लैक कर रहे हैं आप लोग। यूनिटी की जब बात आती है तो आप कहते हैं कि मिल के चलेंगे, तो यहाँ पे आप कैसे देख रहे हैं अपने आप को?
जी, ये तो हम फ्रॉम द फर्स्ट डे हमारा ये uh, uh, फैसला भी था और हमारी ये तजवीज़ भी थी कि मुज़ाकरात होने चाहिए तालिबान के साथ, क्योंकि अगर ये फॉरनर नहीं है, ये अगर तालिबान हैं तो अपने लोग हैं, इनके साथ बात होनी चाहिए। और अगर आप कहते हैं कि कॉन्फ्रेंस की बात कर रहे हैं तो उसमें यही बात होनी थी वैसे भी कि यार, और हम ये ये ज़िम्मेवारी हम लेते हैं कि हम बात करने के लिए तैयार हैं। अगर कोई डर रहा है और कोई ये समझता है कि यार वो उनके लिए जान का ख़तरा है तो हम वज़ीरिस्तान जा सकते हैं, तो हम तालिबान के साथ भी बात कर सकते हैं। तो हम हर जगह मौजूद नहीं, ये नहीं है कि हम, लेकिन ये है कि उनका एजेंडा क्या है। एजेंडा उनका ये है कि हमारे थ्रू बात हो, क्योंकि वो ये क्रेडिट लेना चाहते हैं और हम समझते हैं कि नहीं, ये सारे सारों को मिल के एक डिसीजन लेना होगा और सारों को मिल के इकट्ठे लेके जाना होगा इस चीज़ को।
नौरोज़ खान साहब, आपसे मैं पूछना चाहूँगी कि अगर आप इलेक्शंस होते हैं और आप लोग आते हैं तो फॉरेन पॉलिसी आप लोगों की क्या होगी?
ज़रूरी बात है कि पाकिस्तान के लिए एक पॉजिटिव फॉरेन पॉलिसी जो है वो बनानी पड़ेगी और अभी तक जो है मेरे ख़्याल में फ़ॉरेन पॉलिसी की अभी तक काफ़ी कमी है पाकिस्तान में, क्योंकि वजूहात ये हैं अपने मफादात के लिए देखते हैं और जहाँ तक उनको अपनी बेनिफिट नज़र आ रही है तो डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप का ख्याल ही नहीं किया जाता। तो कम अज़ कम इंटरनेशनल सतह पे इसके लिए कुछ करना होगा। और जहाँ तक पॉलिटिकल असाइलम और इन चीज़ों की बात है, हमारे काफ़ी मफरूर लोग जो हैं वो बाहर से बैठ के उधर से डिक्टेशन देते हैं और पाकिस्तान में टेररिज्म बढ़ती जा रही है। इसको भी रोकना होगा। खामखा इंटरनेशनल लॉ पे हमने उनकी प्रोमलगेशन भी ज़रूरी है कि वो हो।
सही सही, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। यूनुस साहब, आपसे मैं पूछना चाहूँगी कि पंजाब में दो बड़ी पार्टीज़ पीएमएल नवाज़ और PTI, तो एक बिग बैंग वोटर्स का जो है तो वो तो पीएमएल नवाज़ की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है, आपके भी कुछ आ रहे हैं, तो इस इलेक्शंस को आप पंजाब साइड पे कैसे देखेंगे?
जैसे आपको पता है कि हम समझते हैं, बल्कि सर्वे हो अगर देखा जाए आईआरआई का, तो उसमें हमारी सुनामी रुकी नहीं है, बढ़ रही है। लेकिन जिस तरह आपको पता है कि इंटर पार्टी इलेक्शन में डेफिनेटली जो शमूलियतें होती हैं, जो जॉइनिंग सेशंस होते हैं, वो वो स्टॉप हो जाते हैं क्योंकि पार्टी को दोबारा जो है ना ऑर्गेनाइज करना होता है। लेकिन मैं समझता हूँ कि पंजाब में इंशाल्लाह हम क्लीन स्वीप करेंगे, ये गारंटी है। ये खान साहब कहते हैं लिख के दे, दे देता हूँ मैं, तो हम भी आपको यहाँ पे लिख के दे सकते हैं कि इंशाल्लाह पंजाब में भी PTI की गवर्नमेंट होगी, बल्कि पूरे पाकिस्तान में होगी इंशाल्लाह।
जी सही। अच्छा, एक और क्वेश्चन मैं ये नौरोज़ खान से करना चाहूँगी कि आ, कहते हैं कि डिमिनिशिंग रेट देखने में आ रहा है वोट्स का, कि मतलब पहले तो बहुत ज़ोर से सुनामी आया, हमने देखा कि लाहौर में भी उन्होंने धूम मचा दी हर जगह, तो अब डिमिनिशिंग थोड़ा सा रुझान है, तो इस इस बारे में आपका क्या ख्याल है?
जैसे कि बैरिस्टर साहब ने अभी जवाब दिया है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन की वजह से जो सुनामी रेशो था वो थोड़ी स्टॉप होकर रह गई थी और काफ़ी शमूलियतें रह गई हैं, जो कि अब इस इसके बाद इसका सेशन शुरू हो जाएगा। इंशाअल्लाह पॉसिबिलिटी है कि कम अज़ कम 75 परसेंट हम अचीव कर लें।
अच्छा, अब हम थोड़ा कंपाइल करना चाहेंगे तो मैं ये क्वेश्चन पूछना चाहूँगी कि एक्सपीरियंस तो नहीं है गवर्नमेंट में आने का कुछ भी, तो फिर इस तरह से लोगों के साथ इंटरेक्शन और फिर उनको कायल करना इस बात पे कि आप लोगों को वोट करें, तो क्या स्ट्रैटेजीज़ हैं ये?
आपका ये सवाल उस सवाल से कनेक्टेड है जो कि आपने पहले बैरिस्टर साहब से किया कि सारे पार्टीज़ जो हैं वो यूनाइटेड हैं, तो मैं इस पे ये कहूँगा कि अली बाबा चालीस चोर वाला ड्रामा है ये, क्योंकि अली बाबा अकेले थे, वो सब कुछ कर सकते थे, वो कामयाब रहे हैं और चालीस चोर अगर इकट्ठे भी हो जाएंगे तो क्या करेंगे।
हाँ जी
इस तरह तो हर किसी ने आवाज़ उठाई है कि ख़पल और ख़पल इख्तियार न डबल इख्तियार, जब उनको इख्तियार भी मिल गया फिर भी ड्रोन हमले होने लगे और यकीनन यहाँ तक कि दहशतगर्दी बढ़ गई है।
जी बिल्कुल।
और उसके असल वजूहात कुछ इस तरह हैं कि ड्रोन हमले तो इन्होंने रोके नहीं है, जो एग्रीड पर्सन है वो कहाँ जाएंगे, रिटेलिएशन में तो कुछ करेंगे।
तो हमने सबसे पहले ड्रोन हमले रोकने हैं और यही हमारी पार्टी का ये सबसे पहला वो ऑप्शन है।
सही। बैरिस्टर साहब, आपसे मैं ये कहना चाहूँगी कि वही बात है कि चेंज है और ओल्ड पीपल आप अपने साथ जो है तो ओल्ड लोगों को ले आए हैं, तो एक जगह आप चेंज की बात करें, एक जगह आप वही पुराने पॉलिटिशियंस को उठा के ले आए हैं।
नहीं, ये देखें, ये एक अवामी पार्टी है, हम किसी को रोक नहीं सकते कि वो हमारी पार्टी में आए। हाँ, ये इख्तियार इंशाअल्लाह हमारी पार्लिमानी बोर्ड के पास होगा, हमारी सीसी मेंबर्स के पास होगा कि वो किन लोगों को टिकट्स देते हैं और किन को लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देते हैं। आ, मैं समझता हूँ कि हम किसी को ये नहीं कह सकते कि don't come to our party, it's not a public party, it's it's a public party और एवरीवन हैज़ टू बी।
लेकिन बात तो आप, सॉरी मैं आपको कट करूँ, बात तो वही आ जाती है कि ओल्ड लोग और न्यू चेंज की आप बात करें, सुनामी की बात कर रहे हैं आप।
नहीं जी, देखें, चेंज इंशाल्लाह इमरान खान और उनकी पूरी टीम ने लेके आना है, ठीक है। और पाकिस्तान के अवाम चाह रहे हैं चेंज। इमरान खान के अलावा पाकिस्तान के अवाम जो है ना वो 18 करोड़ अवाम चाह रहे हैं चेंज, और इसका साथ देंगे हम इनका इंशाल्लाह। और हम समझते हैं कि तहरीक इंसाफ ही वाहिद पार्टी है जो इस इस तब्दीली को लेके आ सकती है। अगर आप देखते हैं कि पुराने नाम है हमारे साथ, तो देखें पार्टी हम कोई स्विट्ज़रलैंड से लोग नहीं लेके आ सकते इसके लिए, कोई इंग्लैंड से लोग नहीं लेके आ सकते इनके लिए कि हमारी पार्लिमानी बोर्ड का हिस्सा बने या वो टिकट होल्डर ले बने। हम इन्हीं लोगों में से तराश खराश करके अच्छे लोगों को सामने लेके आएंगे और अच्छे लोगों को टिकट्स देंगे और अच्छे लोग गवर्नमेंट चलाएंगे इंशाल्लाह।
नौरोज़ खान साहब, आप बताएं कि वो क्विक आप मुझे एक आंसर दें कि वो थ्री चेंजेस क्या होंगे, मेन चेंजेस कि जिस पे मतलब हम कह, कह सकें कि वोट आपके हक में है।
जिस तरह हमारे पार्टी के नाम से ज़ाहिर है कि तहरीक इंसाफ, इसका मतलब ये है कि इंसाफ की एक तहरीक चलेगी, सोशल तहरीक चलेगी, इकोनॉमिक तहरीक चलेगी, जो कि जस्टिस बेस्ड तहरीक चलेगी। जब समाजी, अखलाकी और ये सारे इंसाफ पे मबनी होगा तो इंशाल्लाह पॉसिबल है कि ऐसा हो जाए। सारे पार्टियों को तो लोग देख चुके हैं, आजमा चुके हैं, उन्होंने क्या किया।
सही
इस मर्तबा इसका चांस है, अगर जैसा कि हम कह, कहते हैं कि हम नहीं तो कौन, अब नहीं तो कब।
सही जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। पैनल में बहुत अच्छी बातें की कि अब हम ज़रा यहाँ से ऑडियंस से क्वेश्चंस लेंगे। जी, आ, सवाल जो कोई करना चाहे।
मेरा नाम माहम है और मैं आप दोनों से ये सवाल करना चाहती हूँ कि कहते हैं कि पार्लियामेंट में औरतों की 33 सीट्स हैं, लेकिन PTI उनके फेवर में नहीं है, तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं?
अच्छा माहम, हम इसके ख़िलाफ़ नहीं है कि हम वुमेन सीट्स को कम, लेकिन हम कहते हैं कि मेरिट पे होनी चाहिए। ये ये नहीं होना चाहिए कि जी आप मेरे रिलेटिव हैं तो आपके लिए आ, आ, हो सीट और जो हार्ड वर्कर वुमेन है उनके लिए ना हो। हम समझते हैं कि मेरिट पे अगर फैसले होंगे तो इंशाल्लाह कोई मसला नहीं होगा। हम हम तो इंक्रीज़ करना चाहेंगे इंशाल्लाह। हम चाहेंगे कि ज़्यादा 52 परसेंट आबादी है हमारे हमारे पाकिस्तान में और इनको तो इग्नोर करना इम्पॉसिबल है। हम तो माशाल्लाह ऐसे हमारे पास वुमेन हैं कि वो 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 पार्टी को क्या कि मुल्क को चला सकती है मेरे हिसाब से और हम इंशाल्लाह इनको डबल करने की कोशिश करेंगे।
सही जी, मेरिट की बात हुई। जी, आप कोई और पैनल में क्वेश्चंस करना चाहें?
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम उजाला मलिक है और मैं आपसे ये क्वेश्चन करना चाहती हूँ कि आप लोगों ने आप लोग यूथ के लिए क्या करना चाहते हैं?
जी, जैसा कि हमने अभी रिसेंटली जो डिस्ट्रिक्ट वाइज और टाउन में इलेक्शन किए, यूनियन काउंसिल में किए, तो उसमें हमारा यूथ सेक्रेटरी भी है, वो ख़ुद इलेक्ट होके आया है और इसके लिए ये तरीक़ेकार है कि वो यूथ के लिए ख़ुद रिप्रेजेंटेशन करेगा और यही तरीक़ेकार हमारा रीजन में भी है और प्रोविंस में भी है और पाकिस्तान के सतह पे भी है हमारे पास।
मेरा नाम खालिदा नियाज़ है और मेरा क्वेश्चन आप दोनों से ये है कि पाकिस्तान हमारा मुल्क जो है वो बहुत सारे मसाइल में घिरा पड़ा है, बहुत ज़्यादा क्राइसिस है यहाँ पे, एनर्जी क्राइसिस है, महंगाई है, गुर्बत है, तो आपकी फर्स्ट आप फर्स्ट स्टेप किस मसले पे उठाएंगे?
सबसे पहले जो टेररिज्म है जिससे मुल्क की बुनियादें जो हैं वो खोखली हो रही हैं, तो टेररिज्म के असल जो सदबाब है वो इस तरह से मुमकिन है कि सबसे पहले हमने उन लोगों की तरफ देखना है जो एग्रीव्ड पीपल हैं, पहले हमने उनके ज़ख्मों पे पट्टियाँ रखनी है। तो यही तरीक़ेकार है कि अगर हम उन उनको यानी मतलब ये कि एतमाद में ले, उनके साथ बातचीत करें और ये उन पे एग्रेशन स्टॉप करें पहले, जो कि फ़ॉरेन की तरफ से हो रही है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया जी। मैं बैरिस्टर साहब का और नौरोज़ ख़ान साहब का बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहूँगी कि उन्होंने अपनी कीमती शेड्यूल में से हमारे लिए टाइम निकाला। बात हुई इंसाफ की, मेरिट की बात हुई, अब नहीं तो कब की बात हुई, पॉसिबिलिटीज़ की बात हुई। बस आखिर में मैं इसी बात पे कंक्लूड करना चाहूँगी कि अल्लाह करे कि पाकिस्तान के लिए जो अगले आने वाले इलेक्शंस में जो क़यादत आए वो आवाम के लिए और हमारे लिए वो मुआविन साबित होए। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।